rupal Patel को टेलीविज़न शो sath nibhana sathiya ने एक अलग ही पहचान दी है। इस शो से वो घर घर में एक लोकप्रिय अभिनेत्री के रूप में उभर कर सामने आई। शो में उन्होंने गोपी की कड़क सास की भूमिका निभाई। शो में उनका नाम Kokila Modi था और ये किरदार उनकी पर्सनालिटी पर बहुत शूट भी करता था। कुछ महीने पहले शो से जुड़ा रूपल का एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसे अभिनेत्री और वर्तमान केंद्रीय मंत्री स्मिता ईरानी ने अपने SOCIAL MEDIA अकाउंट पर साझा किया था। इस वीडियो में कोकिला अपनी बहू को डांट रही थी। पहले सीजन की सफलता को देखते हुए निर्माता ने इस शो का दूसरा सीजन भी लेकर आए, लेकिन दूसरा सीजन दर्शकों के दिलों में अपनी खासा जगह बनाने में असफल हो गया और इस शो को वहीं बंद कर दिया गया। वहीं आपको बता दें कि rupal Patel के साथ शो में काम करने वाली देवोलीना भट्टाचार्य जी इस वक्त बिग बॉस सीजन 15 का हिस्सा बनी हुई है। वहीं अब rupal Patel को लेकर एक ऐसी अपडेट जनता के बीच आई है जिसने हर किसी का ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया है। दोस्तों, वैसे तो हमेशा ही इंडस्ट्री की चकाचौंध से दूर रहने वाली rupal Patel हमेशा ही इंडस्ट्री से काफ़ी दूरी बनाए रहती है। हालांकि जब भी उन्हें किसी शो में काम मिलता है तो वो बखूबी उस किरदार को निभाने की पूरी कोशिश करती है। वहीं आपको बता दें कि इस वक्त rupal Patel का नाम न सिर्फ मीडिया की सुर्खियों में है, बल्कि Fans भी लगातार rupal Patel के लिए दुआएं कर रहे हैं, क्योंकि rupal Patel इस वक्त मुंबई के एक हॉस्पिटल में एडमिट है। कहा जा रहा है rupal Patel के हस्बैंड के द्वारा कि उनकी हालत बहुत ही ज़्यादा नाजुक है, बहुत ही कम चांस है, डॉक्टरों ने भी जवाब दे दिया है। ऐसे में Fans की दुआएं रूपल के लिए काफ़ी ज़्यादा अहमियत रखती है। दोस्तों, जैसे ही अपडेट जनता के सामने आई, कई सारे लोगों ने rupal Patel अब इस दुनिया में नहीं रही ऐसी अफवाहें फैला दी। हालांकि rupal Patel की हालत अभी भी नाजुक है और वो इस वक्त हॉस्पिटल में एडमिट है। कहा जा रहा है कि इससे पहले rupal Patel को कोविड की शिकायत हो गई थी और अब वो एक अलग ही बीमारी से जूझ रही है। दोस्तों, rupal Patel के लिए कमेंट में आकर हैशटैग गेट वेल सून जरूर बोल दीजिएगा और साथ ही इस वीडियो को लाइक और हर एक उस फैन के पास शेयर कीजिए जो कि sath nibhana sathiya के Kokila Modi को खूब पसंद किया करता था। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से जो कुछ भी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी है वो हमें SOCIAL MEDIA के माध्यम से प्राप्त हुई है। इस बात में कितनी सच्चाई है इसका पुष्टिकरण हमारा चैनल नहीं करता है और ना ही किसी भी तरीके की अफवाहों को फैलाना हमारे चैनल का उद्देश्य है। आपका कीमती समय देने के लिए हमें धन्यवाद।